UPSSSC से एक और notification यहाँ पर रिलीज़ किया गया है, new recruitment notification, जो कि x ray technician पोस्ट के लिए रहेगा। परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है, mains examination के लिए ये notification रिलीज़ कर दिया गया है। सो आज के इस video में आपको UPSSSC के द्वारा जो notification रिलीज़ किया गया है x ray technician के लिए, इसके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या रहेंगी, selection procedure and full information, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे सारे मैं आपके इस video में क्लियर करूंगी। वैसे मैं यहाँ पर एज क्राइटेरिया बता दूं तो यहाँ पर जो एज क्राइटेरिया रखा गया है मिनिमम 18 एंड मैक्सिमम 40 ईयर है। 18 से 40 साल तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो आगे अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं video को एंड तक देखिएगा। video अगर आपको पसंद आता है video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Hello friends, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So ये आप notification देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी UPSSSC Uttar Pradesh subordinate service selection commission से notification रिलीज हुआ है x ray technician के लिए। ये जो notification है 8 जून को रिलीज हुआ है। ऑनलाइन एप्लीकेशन इसके स्टार्ट हो जाएंगे 15 जून से। अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं है, फिफ्टींथ ऑफ जून 2023 से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे एंड इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 5 जुलाई 2023 रहेगी। 5 जुलाई तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। करेक्शन के लिए लास्ट डेट यहाँ पर 12 जुलाई 2023 दी गई है। ओके, सो 15 जून से अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर आप अप्लाई कौन कर सकेगा सबसे पहले तो ये देख लीजिए, क्योंकि UPSSSC के द्वारा ये notification है और आपको पता होगा उत्तर प्रदेश में UPSSSC की तरफ से जो भी वैकेंसीज रिलीज होती हैं, ग्रुप सी लेवल तक की जो वैकेंसीज होती हैं, पोस्ट रहती हैं, उनके लिए पीईटी यहाँ पर कंपलसरी किया गया है। सो ये जो पोस्ट रहेगी इसके लिए आपको इसमें जो पीईटी है, प्री ये जो प्री एग्जामिनेशन दिया गया है, प्री एलिजिबिलिटी टेस्ट पीईटी 2022 के स्कोर के आधार पर की जाएगी। ठीक है, सो आपने जो प्री एग्जामिनेशन यानी पीईटी हुआ है 2022 का, अगर आपका स्कोर कार्ड है आपके पास इसका, देन आप इसमें अप्लाई करेंगे, क्योंकि ये mains exam के लिए notification है। जिन्होंने 2022 पीईटी नहीं दिया है वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहेंगे। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, इसकी ऑफिशियल साइट से 15 जून से अप्लाई कर सकेंगे। कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, उनको आप रीड कर लीजिएगा। हम इसमें देखेंगे कि इसके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या-क्या दी गई है। ओके, एंड यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में भी हम बात करेंगे। एप्लीकेशन फ़ीस किस कैंडिडेट को आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली कितनी फ़ीस पे करनी होगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे एप्लीकेशन फ़ीस।
एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर ऑनलाइन ही आपको देनी होगी, जो मुख्य परीक्षा के लिए शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं उन्हीं के लिए, और यहाँ पर अनारक्षित सामान्य कैंडिडेट के लिए 25, सभी के लिए यहाँ पर 25-25 रुपए दिए गए हैं। ओके, सो यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। इसके बाद आप फॉर्म का प्रिंट आउट, फॉर्म फिल करने के बाद उसका प्रिंट आउट भी आपको लेना होगा। एंड करेक्शन से रिलेटेड यहाँ दिया गया है। चलिए हम एलिजिबिलिटी देखेंगे तो इंडियन सिटीजन से इसमें एप्लीकेशन इनवाइट किए जा रहे हैं, लेकिन कंडीशन वही है, आपका पीईटी 2022 आपका होना चाहिए क्लियर। अब यहाँ पर आप देखेंगे x ray technician की वैकेंसी है, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं स्वास्थ्य भवन लखनऊ में। वेतन बैंड यहाँ पर 9,300 से 34,800 है, ग्रेड पे 4,200 से रहेगा, लेवल 6 से सैलरी रहेगी। अनारक्षित के लिए एक सौ तिरपन है, अनुसूचित जाति के लिए 80, अनुसूचित जनजाति के लिए 8 वैकेंसी है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 103 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए 38 वैकेंसी है। टोटल 382 वैकेंसी है एंड पोस्ट यहाँ पर स्थायी रहेगी, परमानेंट भर्ती है। ओके, अब यहाँ पर आरक्षण रिजर्वेशन से रिलेटेड बताया गया है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए किस तरह से रहेगा। अगर आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप इसको देख लीजिएगा। यहाँ पर इसेंशियल क्वालिफिकेशन देखेंगे तो इसमें दिया गया है कि उत्तर प्रदेश एक्सरे प्राविधिज्ञ सेवा नियमावली 1986 के नियम 8 के अनुसार सेवा में पदों पर भर्ती के लिए अभ्यर्थी के पास उत्तर प्रदेश राज्य चिकित्सा संकाय का एक्सरे में डिप्लोमा या उक्त संकाय द्वारा उसके समकक्ष मान्यता, एक्सरे में ही आपका इसके समकक्ष जो भी मान्यता प्राप्त हो जिस भी कोर्स को, वो आपके पास होना चाहिए। सो एक्सरे में आपके पास डिप्लोमा है या इसके इक्विवेलेंट है, एक्सरे से आपका जो भी आपने किया हुआ हो वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। और इसमें एसेंशियल तो यही रखा गया है। सो, सिर्फ आपके पास अगर एक्सरे का डिप्लोमा किया हुआ है और अदर इसके इक्विवेलेंट कोई भी क्वालिफिकेशन है अप्लाई करेंगे। एज क्राइटेरिया 18 से 40 साल है, 40 साल से ज़्यादा इसमें एज नहीं होनी चाहिए, 18 से 40 साल। सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका सिर्फ आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, कोई भी इंटरव्यू वगैरह नहीं होगा, सिर्फ आपका रिटन एग्जामिनेशन इसमें लिया जाएगा। अब इसमें रिटन एग्जामिनेशन देख लीजिए, रिटन एग्जामिनेशन जो रहेगा इसमें उसका यहाँ पर जो भी एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा, वो यहाँ पर अभी नहीं बताया गया है। एग्ज़ाम डेट क्या रहेगी, ये सब आपको अलग से बाद में इन्फॉर्म किया जाएगा। ओके, सो अगर आप इसमें अप्लाई कर रहे हैं अपडेट रहिएगा इसकी ऑफिशियल साइट पर। अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि क्या मैम इसमें अदर स्टेट से जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं? नहीं, तो अदर स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, लेकिन आप अगर रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अदर स्टेट से हैं, S C S T candidate है लेकिन यूपी के मूल निवासी नहीं है, अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो फिर आपको रिलैक्सेशन या रिजर्वेशन आपको नहीं दिया जाएगा। आप जनरल कैंडिडेट या जनरल कैटेगरी में आप आवेदन करेंगे फर्स्ट ये। लेकिन इसके लिए जैसा कि मैंने बताया इंपॉर्टेंट वही है कि अगर आपने पीईटी 22 अगर आपके पास स्कोर कार्ड है तभी आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे, अदरवाइज आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकेंगे। तो आगे इन फ्यूचर अगर आप चाहते हैं कि UPSSSC के द्वारा जो वैकेंसीज रिलीज होती है मुझे भी इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है, तो इसके लिए आपका जो यूपी में पीईटी जो एग्जामिनेशन होता है कॉमन रहता है, वो आप जरूर दीजिए। उसके बाद आप जो भी वैकेंसीज आएंगी UPSSSC की तरफ से उन सब के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। ओके, सो 15 जून से एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे, ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। इसकी ऑफिशियल साइट जो है UPSSSC, इसकी ऑफिशियल साइट से आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। एंड इसका एग्जाम पैटर्न सिलेबस के बारे में जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं वीडियो अपलोड करूंगी। और सिलेबस और एग्जाम पैटर्न मैं अपने second channel get more info YouTube channel है जिस पर मैं अपलोड करती हूँ। सो उस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके रखिए। उस चैनल पर मैं एग्जाम पैटर्न एंड सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करती हूँ, साथ में कोर्सेज से रिलेटेड भी या एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड भी वीडियोस अपलोड करती हूँ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.